एक कहावत तो आपने सुनी होगी कि दांत गए तो स्वाद गया, आंखें गईं तो जहान गया। हम आज बात करेंगे आंखों की। हम इस समय मौजूद हैं शाहजहांपुर के एक प्रसिद्ध आई हॉस्पिटल में, जगमोहन आई हॉस्पिटल में। तो हमारे साथ इस समय मौजूद हैं डॉक्टर मनमोहन गुप्ता जी। उनसे बात करेंगे कि किस तरीके की यहाँ पर सुविधाएं मरीजों को यहाँ पर मिल रही, किस तरीके से ट्रीटमेंट आधुनिक मशीनों के साथ यहाँ पर किया जाता है। सबसे खास बात यह है कि इस हॉस्पिटल में अब एक नई मशीन यहाँ पर आई है, जिससे जो मोतियाबिंद का ऑपरेशन है उसकी सफलता शत प्रतिशत हो गई है। उसके बाद में हम उन बात करेंगे किस तरीके से ये मशीन काम करती है, क्या इसकी विशेषताएं, हम बात करेंगे डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब, ये मशीन आप लाए हैं, काफ़ी आधुनिक मशीन बताई जा रही है, इससे क्या इसके फ़ायदे हैं, कैसे काम करती है ये?
देखिए, मोतियाबिंद का ऑपरेशन सिर्फ अब मोतियाबिंद का ऑपरेशन नहीं रहा। मरीज़ की पहले क्वेश्चन ये होता है कि क्या ऑपरेशन के बाद हमें रोशनी आएगी। हम लोग कई बार बहुत अच्छा ऑपरेशन करने के बाद भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे पाते थे। उसका एक सबसे बड़ा कारण ये था कि जो हम मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद लेंस डाल रहे हैं, उसके चयन में कहीं थोड़ी सी भी यदि गलती होती है तो रिज़ल्ट पूरे नहीं आते थे। ये मशीन जो है, जो हमें आँख के ऑपरेशन के बाद में लेंस डालना है, उसका बिल्कुल सटीक जांच करके निश्चित परिणाम का भरोसा देता है। इसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं रह जाता कि कहीं किसी भी तरह का हमारा नंबर कम ज़्यादा रह गया हो। ये लगभग आठ या दस पैरामीटर निकालता है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस लेंस में इसने करीब लगभग दस पैरामीटर्स निकाले हैं और साथ ही साथ में हमें कुछ ऐसे फोटोग्राफ्स दिए जो हमें आँख के इंटरनल स्ट्रक्चर्स के बारे में डिटेल से जानकारी देते हैं। इससे हमको ये पता चलता है कि हमारा इंटरनल सिस्टम पूरी तरह से ठीक है, ऑपरेशन के बाद शत प्रतिशत रोशनी आएगी, जो हम लेंस डाल रहे हैं वो बिल्कुल सटीक है और ये हमें भरोसा देता है कि हमारे रिज़ल्ट पहले से प्रिडिक्टेड हैं, कोई अनुमान नहीं है। इससे पहले भी हमारा अस्पताल निरंतर हमेशा जो विश्व स्तरीय सुविधाएं शाहजहांपुर में देने का प्रयास करता रहा है। हम लोगों ने ओसीटी लगाया, शाहजहांपुर में पहली बार था। ये पर्दे का एक स्कैन होता है जो शाहजहांपुर में पहली बार हम लोग आँख के ऑपरेशन से पहले पर्दे का संपूर्ण कैलकुलेशंस कर लेते थे। आफ्टर that हम लोगों ने लास्ट ईयर एक सेंचुरियन विजन सिस्टम लगाया जो विश्व की सर्वोत्तम फेको मशीन है। किसी भी परिस्थितियों में, विषमतम स्थिति में भी सबसे सुरक्षित फेको सर्जरी देता है ये। ये भी अपने शहर में पहली बार लगा और इन तीनों का एक कॉम्बिनेशन अगर हम कहें तो ये एक आ, किसी भी स्टैंडर्ड में शाहजहांपुर में पहली बार है और बेस्ट रिजल्ट देता है।
तो ये तो डॉक्टर साहब थी इसकी कि सफलता की श्योरिटी, ये विशेषता है मशीन की। लेकिन हम आपसे ये भी बात करें, कई बार होता यह है कि मरीज है तो उसके पास उसको इलाज तो करवाना चाह रहा है, लेकिन उसके बजट में नहीं आ रहा है, उसकी जेब उसके लिए सपोर्ट नहीं कर रही। इस, इस मशीन के साथ जो उपचार आप देंगे तो उससे क्या कोई एक्स्ट्रा बोझ पड़ेगा मरीज की जेब पे?
नहीं, इससे हम लोगों ने इससे पहले भी जब हम लोगों ने ओसीटी या सेंचुरियन ऐड किया था तो मरीज़ के ऊपर कोई एक्स्ट्रा बोझ नहीं आया था। जो हमारे पैकेजेस स्टैंडर्ड्स हैं वही हैं।
इसके अलावा हम लोग आयुष्मान में निःशुल्क सर्जरीज कर रहे हैं और हम लोग का अस्पताल शाहजहांपुर में आयुष्मान में सर्वाधिक सर्जरी करने वाला अस्पताल है। आई में सर्वाधिक है। इसके अलावा जो मेडिकल कॉलेजेस से भी अगर हम कंपेयर करें तो हमारी सर्जरी मैक्सिमम है आयुष्मान में, वो पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट हो रही हैं। उनके लिए भी हम यही सारे इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास सारे संसाधन जो हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन्हीं के लिए यूज़ कर रहे हैं जो इसे पे कर रहे हैं। हमारे पास संसाधन है, हम उनके लिए भी यूज़ कर रहे हैं जो पे नहीं कर पा रहे हैं और सरकार से वो स्पॉन्सर्ड हैं।
डॉक्टर साहब, अंतिम सवाल आपसे, बहुत अहम सवाल है। इस मशीन के साथ में जो आपने बताया कि बहुत आधुनिक मशीन है, इससे इससे सफलता के कितने प्रतिशत चांस और बढ़ जाते हैं कि इसकी श्योरिटी कितनी है?
अगर देखा जाए तो ये मशीन किसी भी तरह से लेंस की कैलकुलेशन करने में कोई गलती नहीं करती। साथ ही जो हमारी जो सेंचुरियन विजन सिस्टम मशीन है वो फेको में सर्वाधिक सुरक्षित मशीन है। अभी तक इससे किसी भी तरह के कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं हुए। फिर भी मैं ये मानता हूँ कि सर्जरी हमेशा एक अनप्रडिक्टेबल क्वेश्चन ज़रूर रहता है, बट अभी तक जितने भी रिजल्ट्स इससे आए हैं वो पूरी तरह से सुरक्षित आए हैं।
तो ये थे डॉक्टर साहब हमारे साथ मनमोहन जी, जिन्होंने बताया कि अभी तक जितने भी ऑपरेशन जो किए हैं, जो भी सर्जरी उन्होंने की है, वो शत प्रतिशत सफल रही हैं। उनका ये दावा है इस मशीन के साथ में जो मरीजों को मिलने वाली सुविधाएं हैं उनमें कोई कोर कसर बाकी नहीं रहती है।